आपका क्या क्वेश्चन था सिद्धार्थ भाई?
दूसरा सवाल ये है कि जब हम रोजगार की बात करते हैं तो railway को लेकर लोगों की उम्मीद रहती है कि रोजगार आएंगे, और जब पिछला जनरल इलेक्शन था उससे पहले एक तरीके से जी
देखो, अभी अभी एक लाख चौवन हजार लोगों का रोजगार कंप्लीट हुआ है। एक लाख चौवन हजार, एक लाख चौवन हजार लोगों का, डेढ़ लाख लोगों का रोजगार अभी कंप्लीट हुआ है। एम्प्लॉयमेंट ऑर्डर्स मिल गए, लोगों का रजिस्ट्रेशन हो गया, आगे जॉब में अब उनके ट्रेनिंग के लिए लोग जाने लगे। जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ, नेक्स्ट प्रोसेस चालू हुआ। बहुत लंबे समय से सबकी डिमांड थी कि इसको एनुअल बनाया जाए। एनुअल इसलिए बनाया जाए, अगर चार चार पांच पांच साल के गैप में आता है तो कई लोगों की एज निकल जाती है उसमें से, राइट। इसीलिए अब एनुअल सिस्टम की तरफ मूव कर रहे हैं। जनवरी में, अप्रैल में, जून में और अक्टूबर में, इन ये चार जो चार बड़े चंक है, एएलपी, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल और ग्रुप लेवल वन, ये जो चार बड़ी कैटेगरीज है, इन चार बड़ी कैटेगरीज का साल में चार हिस्से किए गए हैं कि जनवरी में स्टार्ट करें एक जो एएलपी का, दूसरा टेक्निकल स्टार्ट करें अप्रैल में, नॉन टेक्निकल स्टार्ट करें जून में और अक्टूबर में स्टार्ट करें लेवल वन, और ये साइकिल चलती रहे। इस प्रोसेस पे सर, सारे के सारे कैंडिडेट्स की ये डिमांड लंबे टाइम से रही है कि चार चार साल का जो फेज होता है, पांच साल का फेज होता है, कई लोग एज बार हो जाते हैं उसमें। ए-, एक हर साल आपको अपॉर्चुनिटी मिलती रहेगी तो सबको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। इस थिंकिंग के साथ आगे बढ़े और इसी थिंकिंग और इसमें भी जितनी रिक्वायरमेंट थी उससे ज्यादा अभी नोटिफाई किया है। एक साल के हिसाब से जो रिक्वायरमेंट है, एक साल के हिसाब से अगर जैसे लोको पायलट का मैटर है, कितने लोग रिटायर होते हैं उससे ज्यादा लिए हैं, राइट। टेक्नीशियन का है तो टेक्नीशियन का जो अप्रैल के आसपास, अप्रैल से पहले निकल आएगा, क्योंकि हम लोग वो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को भी अवॉइड करना चाहते थे, वरना नॉर्मल प्रोसेस में अप्रैल में निकलता है टेक्नीशियन का, पर मॉडल कोड ऑफ कोड को अवॉइड करने के लिए पहले निकाला है। तो जनवरी, अप्रैल, जून, अक्टूबर, फिर अगले साल वापस जनवरी, अप्रैल, जून, अक्टूबर, फिर अगले साल वापस, इस हिसाब से ये प्रोसेस कर रहे हैं।
सर, एक साल में कितने जॉब्स निकलेंगे इसमें?
डिपेंड करेगा जिसकी जितनी रिक्वायरमेंट है। हर एक जोन की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट आती है, हर डिवीजन की रिक्वायरमेंट आती है, हर वर्कशॉप से आती है।
कोई एस्टिमेट नहीं।
एस्टिमेट बनता है, बन के ही तो निकलता है, फिर एस्टिमेट बन बन के निकलता है ना, फिर हर एक कैटेगरी के लिए अलग अलग बनता है। अभी डेढ़ लाख लोगों को जॉब दिया है। आप सोचो उस एग्जाम की कॉम्प्लेक्सिटी, पांच सौ से ज्यादा शहर, कितनी शिफ्टें, हजार से ज्यादा शिफ्टें, पंद्रह लैंग्वेजेस, एक एक करोड़ लोग एप्लीकेशन, कहीं पे कोई कंप्लेंट आई? जीरो कंप्लेंट। कहीं पे कोई paper leak? Zero paper leak. Complete हुआ ना एकदम ट्रांसपेरेंटली। पार्लियामेंट में हमारी ऑपोजिशन के लोग, कांग्रेस के एक एमपी बोले कि आश्चर्यचकित है कि इतना बड़ा एग्जाम, अ, कैसे बिना कोई पेपर लीक के हो गया।
तो एक उस चीज को भी तो देखो।
ठीक है sir, thank you. Thank you sir.
अभी आप लोगों ने अश्विनी वैष्णव जी का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा फुल, और आप लोगों को इस पर क्या राय उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस पे क्या कुछ कहे हैं, सही निर्णय लिया गया कि गलत निर्णय लिया गया, आप लोग अपने हिसाब से बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. और ऐसे ही गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन पाने के लिए, चाहे वो किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के railway हो गया, चाहे वो Ssc हो गया, चाहे किसी भी डिपार्टमेंट के एग्जाम पाने नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.